नमस्कार, आप देख रहे हैं LiveCities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। एक तरफ जहां बिहार में बाढ़ अपना कहर बरपा रहा है, तो दूसरी तरफ ये स्क्रीन पर अपनी तस्वीरें देखिए। फॉर्मल शर्ट पैंट पहने हुए ये DM Raman Kumar हैं, पूर्वी चंपारण के डीएम हैं। देखिए किस तरह से हाथ में कुदाल लेकर के मट्टी की कोड़ाई कर रहे हैं ये। उसके बाद उसी मट्टी को ये बोरे में भरते हैं और अपने कंधे पर उठाते हैं और उसको ले जा करके तटबंध के पास किनारे लगाते हैं। तो कहीं ना कहीं ये एक नज़ीर पेश कर रहे हैं DM Raman Kumar की किस तरह से ग्राउंड जीरो पर वो खुद उतर गए और ग्राउंड जीरो पर उतरने के साथ ही साथ उन्होंने ये भी चिंता नहीं की कि उन्होंने पहना क्या है, उनका ड्रेस कोड क्या है और प्रोटोकॉल क्या होते हैं। DM Raman Kumar खुद ग्राउंड जीरो पर उतरे और मिट्टी की कोड़ाई करने लगे वहां के लोगों के साथ मिल करके। दरअसल हालात जो हैं वो बाढ़ के हालात हैं। DM Raman Kumar निरीक्षण करने पहुंचे हुए थे। पूर्वी चंपारण में लगातार चार पाँच दिनों से हो रही बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त है। ढाका, पताही, फेनहार प्रखंडों में सुबह से जबरदस्त बारिश हो रही है, काफ़ी बढ़ती जा रही है। बाढ़ के जो हालात हैं उससे लोग डरे हुए हैं। फेनहारा प्रखंड के रत्नवा में कालू पाकड़ रोड के ऊपर से पानी बह रहा है, जिसके कारण उस क्षेत्र के लोगों को बाढ़ का डर सताने लगा है। बताते चले कि भारी बारिश के कारण जिला अधिकारी Purvi Champaran Raman Kumar ने धारा 144 लगा रखी है और जिले के सभी अनुमंडल पदाधिकारी, प्रखंड विकास पदाधिकारी, अंचल अधिकारी सहित जिला के सभी जिला स्तरीय पदाधिकारी को हर स्थिति से निपटने और तैयार रहने का निर्देश दिया गया है। जिलाधिकारी पताही प्रखंड के खोड़ी पाकड़ में तटबंध का निरीक्षण करने पहुंचे। उन्होंने देखा कि बांध से पानी का रिसाव हो रहा है। खुद अपने कंधों पर रिसाव को रोकने के लिए बालू भरी, मिट्टी भरी बोरी उठाई और श्रमदान किया। इसके पहले भी DM Raman Kumar इस तरह की चीज़ों के लिए फेमस रह चुके हैं। आप देखिए तस्वीरों में किस तरह से ब्लू शर्ट और ब्लैक पैंट DM Raman Kumar ने पहन रखा है और वो बिना किसी प्रोफाइल की चिंता किए बगैर वो निकल पड़े हैं। बीच रास्ते पर वो बोरी उठा करके ज़मीन पर रख रहे हैं और वहाँ पर जो रिसाव हो रहा है उसको लेकर के किस तरह से वो जुटे हुए हैं। DM Raman Kumar खुद से कुदाल हाथ में उठाते हैं, मिट्टी कोड़ते हैं, बालू कोड़ते हैं और लोगों की सहायता से उसे बोरी में भरते हैं। बोरी में भरने के बाद उसे सिर्फ अपने ही कंधों पर उठा करके उसको जगह तक पहुंचाते हैं। तो कहीं ना कहीं DM Raman Kumar एक नज़ीर पेश कर रहे हैं जिम्मेदार अधिकारी होने की। ये कोई पहला मामला नहीं है जब DM Raman Kumar ने इस तरह की कोई काम किया हो। इससे पहले भी वो स्कूल की सफाई, गंदे बच्चों को नहलाने का काम और गरीब इलाकों में जा कर के लोगों की सहायता करने का काम वो पहले से ही करते रहे हैं। और अब जब बाढ़ के हालात हैं, पूर्वी चंपारण में लोग डर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं अगर जिला अधिकारी जो कि ज़िले के मालिक हैं वो ज़मीन पर उतर करके उनकी सहायता करने को पहुंचते हैं तो ये बहुत बड़ी बात होती है। आप LiveCities के साथ बने रहिए। इस तरह की अच्छी तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। हमारे यूट्यूब चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिना देरी के सब्सक्राइब कर लें, Facebook पेज को लाइक करें और विस्तार से खबरों को पढ़ने के लिए LiveCities डॉट इन पर जाएँ। धन्यवाद।